Hello students, hello students, hello student, कैसे हैं आप सब लोग? बढ़िया हैं। सभी लोगों का स्वागत आपके अपने channel civil engineering JE and AE. कैसे हैं आप सब लोग? बढ़िया हैं। ये स्टूडेंट, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा आपको, जो कि आपको BSF je जो अभी एग्ज़ाम होने वाला है कुछ ही दिन में, उसके लिए बहुत ज़्यादा जो है एक रामबाण इलाज साबित होगा, बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इसलिए जितनी भी बातें करने वाला हूँ वो सब ध्यान से सुनेगा, क्या-क्या करने वाला हूँ। एक्चुअली में तीन से चार पॉइंट है मेरे दिमाग में जो आपको बताने वाला हूँ, और वो पॉइंट आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं भाई एग्ज़ाम के हिसाब से, एग्ज़ाम के लिए आपके लिए, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं और अभ्यास नहीं आपने मेहनत करी भी है और साथ-साथ कर भी रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि हमारा आज कल, कल से आपकी सैंपल नंबर वन मैराथन शुरू हो चुकी है, है ना, BSF je के लिए। BSF je के लिए सैंपल नंबर वन जो है आपका शुरू हो चुका है। जब तक कि एग्जाम नहीं होता तो इस पर हम जितना भी आपका जितना दिन बचा हुआ है उस पर हम फुल और फुल समय का सदुपयोग करते हुए हम जो है आपके लिए मैराथन ला रहे हैं। आप सभी लोगों को जानकारी भी है इस बारे में। जैसे कि आपने देखा कल की क्लास बहुत अच्छे लोगों ने देखा, सभी लोगों ने सैंपल नंबर वन, फिर आज होगा सैंपल नंबर टू होगा, फिर कल सैंपल नंबर थ्री, इस तरीके से, ठीक है। अब देखो जरा ध्यान से डियर स्टूडेंट, यहाँ पर मेरा आज का जो मुद्दा है वो ये है कि आप जो है हम BSF JE 2022 जो एग्जाम होने वाला है इस पर कुछ आधारित बातें करने वाले हैं। सब लोग जानते हैं, इस बारे में डिस्कस मैं बहुत बार कर भी चुका हूं, पत-, आपकी मैराथन क्लास के दौरान भी कर चुका हूं कि BSF JE का जो पेपर होने वाला, दोनों का ही दोनों पेपर सेम डे पर होने वाला है। दोनों ही दोनों पेपर जो होंगे सेम डे पर होगा, एक ही दिन में दोनों ही पेपर होगा, जिसमें कि हम बात करें ऑब्जेक्टिव और बात करें सब्जेक्टिव। ये मैं पहले भी आपको डिस्कस कर चुका हूं, और नहीं भी जिसको पता है तो सुन लीजिएगा। पहला पेपर मतलब कि सुबह की पारी में लगा लोगे साढ़े आठ से आपका, आठ से लगा लो तो साढ़े दस तक, लगभग डेढ़ घंटे का पेपर होगा, एक घंटा तीस मिनट। और ये प्योरली ऑब्जेक्टिव होगा, ये सौ मार्क्स का होगा, जिसमें कि पच्चीस नंबर रीजनिंग होगा और पच्चीस नंबर आपका जीएस होगा, जनरल अवेयरनेस, जिसमें कि आपका जनरल साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब बातें पूछी जाएंगी। और आपका पचास नंबर प्योरली आपका ऑब्जेक्टिव होगा सिविल का। Civil Engineering के जो सब्जेक्ट है मैं भी बताऊंगा आपको क्या क्या आएंगे। तो सिविल का ये सोरली आपका पचास क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे, ये तुम्हारा ऑब्जेक्टिव बनेगा ये पेपर सारा। ये हो गया डेढ़ घंटा पेपर बैठ गया, ऐसा नहीं कि भाग जाना है <laughs> पेपर दिया और भागना नहीं है, उसके बाद फिर दो घंटे और बाद आपका पेपर है, लगा लो आपका साढ़े दस तक ये छूटता है डेढ़ घंटे बाद, तो फिर आपका लगभग बारह एक, एक बजे बाद इस तरह से फिर शुरू होगा तुम्हारा। तो ये सिविल, वो आपका एडमिट कार्ड मिल गया होगा, वो उसमें देख लेना आप। तो सिविल का पेपर अब शुरू होगा, प्योरली ये टेक्निकल का होगा। सेकंड पारी में जो पेपर होगा प्योरली टेक्निकल का होगा। मान लेते हैं कि सिविल आपका ब्रांच है तो ये कन्वेंशनल होगा, मतलब कि सब्जेक्टिव होगा, आपको लिखना होगा, सब्जेक्टिव होगा सबसे पहली बात, और ये दो घंटे का होगा।
सब्जेक्टिव होगा और दो घंटे का होगा, ठीक है। टू आवर्स मतलब कि ये ये आपको जो है दो घंटे कम पड़ जाएंगे इसमें, क्योंकि एक्चुअली में दस क्वेश्चन करना, ऐसा नहीं है कि आप कर नहीं सकते, क्योंकि एक्चुअली ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज्यादा क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन भी नहीं है, केवल दस घंटे हैं, केवल का केवल दस घंटे, सॉरी दस क्वेश्चन है। अब मैं आपको थोड़ा तरीका बता देता हूं, तरीका क्या है इसका। जो पेपर है कन्वेंशनल एग्जाम, वो उसमें जो दो घंटे बाद आप जाओगे तो दो घंटे के दौरान जो आपको अंदर बैठना है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो दिखेगा वो दिखेगा आपको बारह क्वेश्चन, ट्वेल्व क्वेश्चन दिखेंगे पूरे पेपर में। उसमें से आउट ऑफ ट्वेल्व आपको दस क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और हर एक क्वेश्चन में आपको दस क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और दस क्वेश्चन पर आपको सौ मार्क्स मिलेगा, मतलब एक क्वेश्चन पे आपको दस आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। Each question ten marks, each question will be ten marks of ten marks. दस क्वेश्चन पर आपके सौ मार्क्स हो जाएंगे। तो ये आपका टोटली अगर देखा जाए तो टोटल जो एग्जाम हो गया ये तो आपको पता लग ही गया कि सर दो सौ मार्क्स का हो गया। कितना हो गया? टू हंड्रेड मार्क्स का आपका पूरा का पूरा पेपर हो गया। ठीक है, ये बात मैंने पिछले वीडियो में भी आपको समझाया थी, लेकिन आज का मुद्दा कुछ और है। डियर स्टूडेंट, मुद्दा ये है कि अब आपको करना क्या है, मुद्दा कुछ और है, इस पर मैं फिर आता हूं। Civil Engineering के सीएस स्टूडेंट दोनों पेपर की मैं बात कर रहा हूं, Civil Engineering की मैं दोनों पेपर की बात कर रहा हूं, पेपर वन, वन और पेपर टू, मतलब objective as well as subjective दोनों की बात कर रहा हूं, वन प्लस टू दोनों की बात कर रहा हूं, paper one plus paper two. Okay, syllabus में ये मेंशन है क्योंकि कई लोगों को ये डाउट है कि सर आप सिलेबस में, कल भी मैंने मैराथन में देखा बहुत सारे बालक जो है चिल्ला रहे थे कि सर आप जो है स्टील के क्वेश्चन क्यों करा रहे हैं, सर आरसीसी के क्यों करा रहे हैं, आप एफएम का क्यों करा दिया। डियर स्टूडेंट, अगर मैं पिछला अनुभव देखूं, बहुत सारे बालकों से बात करके सुनूं, तो मैंने ये पाया है कि आपके पेपर में, ये सच बात है, ये अंदर की बात बता रहा हूं, वहां पर रोना मत कि सर ने तो बताया नहीं, किसी ने हमको बताया नहीं। यहां पर रोने से फायदा कुछ नहीं होगा, कोई फायदा नहीं है। सरकारी तंत्र है, आप जानते हैं, है ना। आप एग्जाम में बैठ गए, अगर आप केवल अपना माथा ही जो है फोड़ सकते हैं दीवार पे कि यार क्या सिलेबस में दिया है, क्या आ गया, इससे ज्यादा कुछ उसके बाद तुम आरटीआई लगाओ, कुछ भी करो, जिसका सिलेक्शन हो गया तो उसी पर बेस हो जाएगा, जो एग्जाम में आया था जिसने कर दिया खत्म। ऐसा नहीं है कि Civil Engineering के बाहर आएगा, ये सच है, ऐसा कतई नहीं है कि Civil Engineering के सब्जेक्ट से बाहर आएगा, लेकिन जो ये सिलेबस है इससे बाहर आया हुआ भाई। अगर आप थोड़ा सा भी मेरे पर विश्वास करते हैं तो ये जो बा, मैं बातें कर रहा हूं ये कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयरों में दो हज़ार अठारह में, उससे पहले सोलह में, उसमें आए हुए क्वेश्चनों के आधार पर कर रहा हूं। इसलिए इस बार अगर कुछ चेंज हो जाए वो अलग बात है, लेकिन अब मैं पिछले अनुभव के बेस पर बात कर रहा हूं कि आपके सिलेबस में पेपर में दोनों पेपर की बात कर रहा हूं, एक की भी बात नहीं कर रहा हूं, ऑब्जेक्टिव की भी और सब्जेक्टिव की, मैंने दोनों बता दिया आपको।
दोनों में ही आपके आउट ऑफ सिलेबस आया है। और आउट ऑफ सिलेबस का मीनिंग मेरा ये है कि उसमें ये जो सब्जेक्ट लिखा है इससे भी बाहर आया है। ये बात सच है कि वहां से कम आया, जिसके बाहर जो सब्जेक्ट है उससे कम आया, लेकिन आया जरूर है। इसलिए आपका एक यहां पर एक जो प्रॉपर, अगर मैं एक बात कहूं यहां पर आपको समझ आनी चाहिए कि जो लड़का स्पेशली इस सिलेबस के अकॉर्डिंग भी तैयारी कर रहा होगा वो शत प्रतिशत सफल नहीं होगा। ये सच बात है, ये हंड्रेड परसेंट बात। अगर शत प्रतिशत जो है हंड्रेड परसेंट इस सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ रहा होगा तो उसके जो है चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। अभी पता नहीं क्या है, क्यों करने इन्होंने सिलेबस ऐसा डाला है, क्यों वो क्वेश्चन वहां डाल देते हैं, वो डिपार्टमेंटल बात है, वो मुझे नहीं पता। लेकिन हाँ, ये सच है तो सच को मैं बता दूं आपको, ठीक है। इसलिए इसलिए आपको जो है सिलेबस, पहले तो आप सिलेबस में देख लो क्या क्या, आपको मजा आ जाएगा सिलेबस देखते हुए। सॉइल मैकेनिक्स ठीक है, हम पढ़ लेंगे सर। इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग ठीक है सर। ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग आपका हाईवे और रेलवे पढ़ लेंगे, ठीक है। सर्वेइंग ठीक है। BMC building material and construction ठीक है। एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग ठीक है। इरिगेशन और हाइड्रोलॉजी। <laughs> सर स्ट्रक्चरल सब्जेक्ट कहाँ गया? हमने तो सर इतना सारा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पढ़ा है, आपने इतना अच्छे से पढ़ा हुआ है। हमने तो सर स्टील को इतना बढ़िया से पोस्टमार्टम किया, बहुत अच्छे से एक एक चीज बारीकी से देखी है। हमने तो सर एक्चुअली में आरसीसी को इतने बारीकी से जाना है, ये कहाँ गया सर, स्ट्रक्चर कहाँ गया सर? <laughs> है ना, यहाँ जो है खेल हो गया। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर आपने पढ़ा है, अगर आप और एग्जाम जैसे एसएससी के लिए भी फोकस करते हुए पढ़ रहे थे, या अगर आप डीडीए जेई के लिए के हिसाब से पढ़ रहे थे, किसी भी एग्जाम अदर एग्जाम में जो है सभी सब्जेक्ट पूछे जाते हैं मोस्टली, तो किसी भी एग्जाम को अदर एग्जाम को फोकस किए हुए जरा डिटर पूरे पूरा अच्छे से जो है फोकस करते हुए पढ़े थे, तो आपका यहां पर ये मदद करेगा। अब वैसे खासकर मैं एक बात बोल दूं, जो लोग ssc je को फोकस कर रहे थे पहले से शुरू से ही मेंस प्लस प्री, तो उसको तो भाई शत प्रतिशत यहां पर फायदा वाला, हंड्रेड परसेंट फायदा होने वाला है। जिसने हर सब्जेक्ट को फील किया होगा, बढ़िया से पढ़ा होगा, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट दोनों हिसाब से पढ़ा होगा। इसलिए मेरा कहना यह है, ये तो पढ़ना ही है आपको, इसके तो मैं मैराथन आपको करा रहा हूं, इसके साथ थोड़ा बहुत जो अदर क्वेश्चन है अदर सब्जेक्ट उसके भी क्वेश्चन डाल रहा हूं, तो इसलिए आप घबराओ मत। मेरा यहां पर डराने से कोई मतलब नहीं है आपको, यहां पर बस आगाह करने से मतलब है कि आप बचें इस चीज से। अभी भी समय है, अभी भी हमारा मैराथन क्लास जितना भी चल रहा है, जितने भी सैंपल होंगे आपके, अभी आपका सैंपल नंबर वन हुआ है, फिर टू होगा, थ्री फोर फाइव जितना समय बचा है, तो सैंपल नंबर टू पर आप जरूर देखेंगे। मैराथन है आज भी तीन बजे से, तो आप देखेंगे कि इन सैंपल में मैं इन सब्जेक्ट को तो कवर कर ही रहा हूं। देखिएगा सॉइल मैकेनिक्स को कवर किया, सैंपल नंबर वन देखा होगा आपने, देख लिया नहीं तो नहीं देखा तो देख लो चैनल में जाके। इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग देखा होगा, ट्रांसपोर्टेशन के क्वेश्चन देखे होंगे, सर्वेइंग के देखे, बीएमसी के एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग के, इरिगेशन और हाइड्रोलॉजी के क्वेश्चन भी अब आपको आज लाऊंगा।
लेकिन साथ ही साथ कुछ क्वेश्चन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, कुछ आपके आरसीसी के, कुछ स्टील के भी डालूंगा जरूर। परसेंटेज कम कर दूंगा, इनका ज्यादा रहेगा, लेकिन डालूंगा जरूर, क्योंकि मुझे पता आना है, ये सच है भाई। ये तो थी बातें डियर स्टूडेंट आपके सिलेबस का अकॉर्डिंग। यहां पर आपको इतना चीज तो पढ़ना ही पड़ेगा, आपको कुछ नहीं करना है। लास्ट टाइम पर सब कुछ मेरे पर छोड़ दो, सच में बता रहा हूं, सब कुछ छोड़ दो, क्योंकि बहुत लोगों को घबराहट हो रहा है, सर अब करें क्या, हमने तो सब कुछ पढ़ा था उधर से स्ट्रक्चरल सब्जेक्ट में। कुछ मत सोचो आप, बस आंख बंद करके विश्वास करके sample number one, sample number two, sample number three, sample number four, जितना भी होने वाला है, जितना भी मैराथन होने वाली है आपकी, तीन बजे से छह सात बजे तक चल रही है रोज के रोज, तो उसको देखो, क्योंकि उसमें जो क्वेश्चन का चयन किया गया है वो प्रीवियस ईयर पेपरों के हिसाब से किया है, एनालिसिस के हिसाब से, उसको पढ़ो। पचास क्वेश्चन उसमें मैराथन वही चल रहा है, जो मैराथन चल रहा है सेम टू सेम इसी पर आधारित चल रहा है। मैं क्या करा रहा हूं, सिविल के पहले ऑब्जेक्टिव पचास करा रहा हूं, फिर आपके सिविल के दस क्वेश्चन जो करा रहा हूं सब्जेक्टिव करा रहा हूं, उसके बाद रीजनिंग वाले सर रीजनिंग आपको करा रहे हैं पच्चीस क्वेश्चन, उसके बाद जीएस वाले सर पच्चीस क्वेश्चन करा रहे हैं, तो क्या बच जाता है, तो पूरा का पूरा आपको एग्जाम का फील आ रहा है, है ना। अब एक बात और है, एक बात और आपको बता दूं, वो क्या है, यहां पर एक बात और है कि यहां पर कैलकुलेटर भी अलाउ नहीं है। सबसे बड़ी खेल विडंबना तो यही है, <laughs> इस कन्वेंशनल में कैलकुलेटर भी अलाउ नहीं था। इस बार हो जाए तो अलग बात है, लेकिन अपने कैलकुलेटर उसमें देख लेना, अगर लिखा है तो अच्छी बात है, लेकिन इसमें कैलकुलेटर भी अलाउ नहीं है। तो इससे हमें सीधे सीधे ये प्रतीत हो रहा है कि कैलकुलेटर अलाउ नहीं तो थियोरेटिकल क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं। और ये देखा भी गया थियोरेटिकल क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं, या क्वेश्चन इस तरह से वो दे रहा है कि बहुत ज्यादा लंबी कैलकुलेशन ना हो, सब्जेक्टिव की बात कर रहा हूं। तो इसलिए मैंने कुछ पॉइंट आपके लिए लिखे हैं डियर स्टूडेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट, महत्वपूर्ण बिंदु, महत्वपूर्ण बिंदु। अब महत्वपूर्ण बिंदु क्या है, अब सुनो जरा ध्यान से। कोशिश करें इंग्लिश में ही लिखा जाए प्लीज, <laughs> ये रिक्वेस्ट आपसे, क्योंकि हिंदी मीडियम का जो छात्र है उसको जो है यही डर रहता है कि मैं हिंदी में लिखूं या इंग्लिश में लिखूं। इंग्लिश वाले को कोई डर नहीं रहता है, इंग्लिश वाला तो पूछता नहीं कि किस में लिखें, उसको कोई डर ना वो क्वेश्चन करता है ऐसा, और ना उसको पूछने की डर रहती है, क्योंकि पता है इंग्लिश मीडियम में फटाफट से लिख दिया खत्म कर दिया। लेकिन हिंदी मीडियम वाला छात्र ये क्वेश्चन जरूर पूछता है, पूछ भी रहा होगा, है ना, कि सर पेपर को जब हम लिखेंगे, ऑब्जेक्टिव में तो कुछ दिक्कत नहीं है, उसमें तो एबीसीडी करना है, आप जिस भी पेपर में जाओ, सिविल में जाओ, रीजनिंग में जाओ, जीएस में जाओ, उसमें तो टिक टिक करना है। टेक टेंशन होती है ऑब्जेक्टिव में, जो दो घंटे में आप बैठोगे, उसमें जो है टेंशन है। उसमें टेंशन यह है कि सर इंग्लिश में लिखूं या हिंदी में लिखूं। तो एक काम करेगा आप, मेरे अगर माने आप, तो कोशिश ये करेगा कि टेक्निकल जो टर्म्स है इंग्लिश में जरूर लिखें। अब बीम को धरन मत लिखेगा, भले समझाने की कोशिश ऐसा करेगा कि एग्जामिनर जो है इरिटेट ना हो, क्योंकि हिंदी की लैंग्वेज इतनी डिफिकल्ट हो जाती है, कुछ कुछ शब्द ऐसे हो जाते हैं कि भाई जो एग्जामिनर है वो खुद ही जो है पगला जाता है। सच बात है ये। आप बोल रहे हैं कि सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं, बिल्कुल हो जाता है।
सेमेस्टर की बातें अलग थी, वहां पर टीचर ने जो है पॉलिटेक्निक में डिग्री में वो कर दिया चेक, वो अलग बात है। यहाँ पर जो है कॉपियां चेक करने वाले कुछ और हैं, उनका मेंटल लेवल कुछ और है, है ना। यहाँ पर नौकरी दिलाएंगे आपको। तो कोशिश ये करिएगा कि जो टेक्निकल टर्म्स हैं, हिंदी बैकग्राउंड के बालकों को कह रहा हूं, उनको आप इंग्लिश में लिखें। अगर आप पहले तो कोशिश ये करो, शत प्रतिशत कोशिश ये करो, जितना भी अभी समय बचा है हंड्रेड परसेंट कोशिश ये करो कि जितना भी मैं मैराथन में क्लास में जो क्वेश्चन करा रहा हूं, सैंपल पेपर करा रहा हूं, उन्हीं क्वेश्चन को रट के जाओ, उसी के लैंग उसी के हिसाब से लैंग्वेज को बनाना सीखो। सीख जाओगे अभी आप, अभी टाइम है, किस कैसे सर ने बनाया है, कैसे सिखाया है, क्योंकि मैं आपको लिखा इंग्लिश में रखा हूं, पीडीएफ जो दे रहा हूं, जो आपको पीपीटी पढ़ा रहा हूं वो इंग्लिश में पढ़ा रहा हूं इसीलिए, लेकिन समझा मैं पूरा हिंदी में रहा हूं, जिससे कि आपको फील भी हो जाए कि क्या लिखा है। इसीलिए मैं इंग्लिश हिंदी में नहीं लिख रहा हूं उस चीज को, क्योंकि डियर स्टूडेंट इस चीज का बहुत बड़ा प्रीफरेंस मिल रहा है एग्जाम में। इस, ये सच है, ये इंटरनली बात है कि ये बात का बहुत ज्यादा प्रीफरेंस मिल रहा है कि इंग्लिश में जरूर लिखा जाए। अब आप हिंदी मीडियम वाले कह रहे हो कि सर फिर हिंदी में क्यों हमको सेमेस्टर में पढ़ाया गया, इंग्लिश में क्यों नहीं पढ़ाया गया, वहीं सीख लेते हम। अब ये बात अलग है डियर स्टूडेंट, आज वो लड़ने का समय नहीं है, न कटने का समय है। आज समय है क्योंकि एग्जाम बहुत नजदीक है, परसों नरसों में अब नजदीक एग्जाम है, अगले महीने शुरुआत में एग्जाम है, इसलिए जो है आज लड़ने मरने का समय नहीं है, आज राजनीति करने का समय नहीं है। आज समय है कि हम क्या करें कि ज्यादा से ज्यादा एफिशिएंसी के साथ और ज्यादा से ज्यादा जो है नंबर गेन करें। तो मेरी बात मानो, ये तीन चार पॉइंट लिखे हैं आपके लिए, इनको सुनो। पहली बात है कि आप इंग्लिश में लिखने की कोशिश करें, शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट इंग्लिश में लिखने की कोशिश करें, पूरा का पूरा पेपर जितना हो सके। न्यूमेरिकल में तो कोई दिक्कत नहीं है, डेरिवेशन में कोई दिक्कत नहीं है। और मैं आपको बता दूं, कैलकुलेटर ना होने की वजह से आपको दो चीजें जो है यहां पर ज्यादा पूछी जा सकती हैं। एक, एडमिट कार्ड में देख लेना, क्या पता इस बार कैलकुलेटर अलाउ कर दिया होगा, देख लेना एडमिट कार्ड में सब कुछ लिखा रहता है एडमिट कार्ड में, ठीक है। डेरिवेशन तो आएंगे ही आएंगे, डेरिवेशन में बहुत सारी चीजें आ सकती हैं, जैसे कि बेंडिंग इक्वेशन प्रूव करने के लिए दे दिया, टॉर्जन इक्वेशन दे दिया, बर्नौली इक्वेशन दे दिया, ये सब तुम सेमेस्टर में जो पढ़ते थे, ठीक है। दूसरी बात, अगर आप इंग्लिश, इसमें कोई दिक्कत, न्यूमेरिकल आते हैं, छोटे मोटे न्यूमेरिकल आते हैं तो उनकी गुणा भाग आप खुद कर लोगे, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं, इंग्लिश हिंदी का कोई लोचा नहीं है। लोचा शुरू होता है कहां पर, जब आप डेफिनेशन लिखते हैं। जैसे मान लिया, पूछ लिया कि भाई रॉक के रॉक के बारे में समझाओ, रॉक के क्लासिफिकेशन समझाओ, तो आप लिखेंगे इग्नियस रॉक, आग्नेय चट्टान क्या होती है, सेडिमेंट्री रॉक, रूपांतरित सेल क्या होती है, चट्टान क्या होती है, मेटामॉर्फिक रॉक, है ना। तो ये तीन रॉक है, इनके बारे में समझाना है। तो मैं ये कोशिश करूंगा, एग्जांपल दिया मैंने, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं, ब्रिक पर आ सकता है, सीमेंट के बारे में आ सकता है, इतने सारे हैं Civil Engineering के दौरान, सॉइल मैकेनिक्स से आ सकता है, इन्वायरमेंटल से आपको स्लो सैंड फिल्टर के बारे में पूछ लिया, रैपिड सैंड फिल्टर के बारे में पूछ लिया, लिखो। तो कोशिश ये करना, मेरी बात मानो, शत प्रतिशत जो है इंग्लिश में लिखने की कोशिश करना। लेकिन अगर फिर भी नहीं भी बना पा रहे हो लैंग्वेज, तो जो टेक्निकल टर्म्स है उनको इंग्लिश में जरूर लिखिएगा।
जरूर उसको मेंशन जरूर करेगा, अंडरलाइन जरूर करेगा। अगर कुछ नहीं कर पा रहे हो तो मरता क्या नहीं करता, कुछ तो करने ही करना पड़ेगा। वैसे तो आप इंग्लिश में प्रिफेयर करेंगे क्योंकि अंग्रेजी में लिखे हुए बालकों को ज्यादा वेटेज मिल रहा है, ये बात सच है, ये सच है। थ्योरी क्वेश्चन ज्यादा होंगे कन्वेंशनल में। दूसरा पॉइंट, थ्योरी क्वेश्चन जो होंगे ज्यादा होंगे कन्वेंशनल में, इसलिए थ्योरी को लिखने का प्रयास करो, थ्योरी को रटने का प्रयास करो, क्योंकि आपको लिखना है। अब आपको ऑब्जेक्टिव ए बी सी डी नहीं करना, लिखने का प्रयास करो जितना भी दिन बचा है। मेरे साथ प्यारा प्रयास करो, जितने भी सैंपल नंबर चल रहे हैं, कल भी देखा होगा आपने सैंपल नंबर वन में मैंने काफी सारी थ्योरी आपको बताया है। नेक्स्ट आते हैं, जरूरी नहीं है कि जो आपके सिलेबस में वो ही आएगा, वही आएगा, उससे बाहर भी आएगा। तीसरा पॉइंट है, जरूरी नहीं है कि जो सिलेबस में है वही बाहर आएगा, जरूरी नहीं है, बिल्कुल कतई जरूरी नहीं है, जो सिलेबस में वही आएगा, इसलिए बाहर भी आ सकता है। समझ गए बात को कि जो सिलेबस में है वही आएगा, जरूरी नहीं है, उससे बाहर भी आ सकता है। ठीक है, ओके, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि आपका सिलेबस में आएगा। आप मेरे साथ मैराथन को देखो तो मैं अपने हिसाब से चला रहा हूं, जो सिलेबस में आ, जो पेपर में आएगा, ठीक है ना, क्योंकि इस पेपर में थोड़ा सा डिफरेंस हो रहा है सिलेबस और उसमें, ठीक है। तो चलिएगा कि सब बातें एक बार फिर से समराइज कर देता हूं। डियर स्टूडेंट, BSF JE 2022 के लिए हम तैयारी कर रहे हैं, जो कि आपका एग्जाम आने वाला है, जिसमें कि हम मैराथन आपके लिए ले आ रहे हैं। और मैराथन का आयोजन कल से कर चुके हैं हम लोग। मैराथन जो है जिसमें कि हम क्या कर रहे हैं, BSF JE 2022 को, BSF JE 2022 को टारगेट करते हुए हमारे पास marathon number one, sample number one हो चुका है, सैंपल नंबर वन हो चुका है, जो कि कल हुआ, कल हो चुका है, है ना, कल हो चुका है ना सैंपल नंबर वन, सत्ताईस जुलाई, कल हो चुका है सत्ताईस जुलाई। कितने बजे से? तीन बजे से हो चुका था। आज होगा, आज होगा सैंपल नंबर टू होगा, सैंपल नंबर टू होगा, जिसमें कि आज 28 जुलाई सैंपल नंबर टू होगा, जिसमें कि तीन बजे से ही मैं शुरू करूंगा, तीन बजे से शुरू होगा। तरीका क्या रहता है मैं बता दूं, यहां पर तरीका क्या रहता है डियर स्टूडेंट, तरीका बता दूं थोड़ा सा, तरीका क्या रहता है मैं वो बता दूं आपको। देखो तरीका क्या रहता है कि हम लोग सबसे पहले यहां पर सिविल को डील करते हैं। सिविल के मैं 50 क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव डील करता हूं, पहले ऑब्जेक्टिव डील करता हूं, लगभग पचास, पचास क्वेश्चन, लगभग नहीं पूरा पेपर के अनुसार 50 ऑब्जेक्टिव कराऊंगा। फिर आपका मैं जो है सब्जेक्टिव कराऊंगा सिविल के ही, ये ऑब्जेक्टिव हो गया। उसके बाद मैं आपको लगभग 10 क्वेश्चन, 10 से 11 क्वेश्चन, आज 12 कराने की कोशिश करूंगा, लेकिन 10 तो करेंगे हम। तो 10, वैसे भी 10 आपको एग्जाम में करने हैं, तो 10 आपके सब्जेक्टिव कराऊंगा। तो इसमें लगभग तीन से साढ़े तीन घंटे लग रहा है। कल हमारा कम से कम इसी काम में, क्योंकि बहुत डिटेल में मैं समझा रहा हूँ इन क्वेश्चनों को भी, तो लगभग लगभग तीन से छः साढ़े पाँच के करीब आपका हो जा रहा है इतने इतने में, है ना। शाम को तीन बजे से शुरुआत हो रहा है, थ्री पी एम से मैं शुरू करूंगा Civil Engineering सर। उसके बाद जब ये सारा काम हो जा रहा है, सिविल का काम, टेक्निकल का काम पूरा खत्म हो रहा है, उसके बाद पहुंच रहे हैं हम लोग रीजनिंग पर। रीजनिंग हरी सरी शुरू करेंगे, शुरू कर रहे हैं, और उसके बाद जीएस पर पहुंच रहे हैं उमेश सर। तो ये दोनों पार्ट भी आपके साथ में कवर अप हो रहे हैं। तो ये है मैराथन का पैटर्न। और सच कह रहा हूँ डियर स्टूडेंट, अगर आप इन सैंपल में चल रहे हैं हमारे साथ साथ, तो जो है आप बहुत अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो, ये सच है, है ना, चलेगा। क्योंकि हम तैयारी जो कर रहे हैं, हमारा जो कंटेंट तैयारी हो रहा है वो पेपर के अनुसार ही हो रहा है। तो सभी लोगों को, जिन लोगों ने सैंपल नंबर वन नहीं देखा है, तो चैनल को जरा ज्वाइन कर लें, सब्सक्राइब कर दें, civil engineering J and A जो लोग नए हैं, और साथ ही साथ Telegram ग्रुप को ज्वाइन जरूर करें। इस पर मैं पीडीएफ फाइल देते रहूंगा आपको, जितने भी पेपर बन रहे हैं, तो civil engineering J and A पर आपको जो है ज्वाइन करना है। ये Telegram ग्रुप है हमारा, है ना। और साथ ही साथ सभी लोगों को अग्रिम बहुत बहुत भाई good luck, good wishes BSF JE 2022 के लिए। और साथ साथ जो है सैंपल नंबर देते रहें हमारे साथ, अपने एक तो तैयारी भी हो जाएगी, रिविजन भी हो जाएगा, और साथ ही साथ आपको प्रैक्टिस भी हो जाएगी, है ना। तीन तीन काम हो जाएंगे, प्रैक्टिस, रिविजन, और साथ ही साथ आपको एक फ्लो मिल जाएगा कि हाँ ऐसा लिखना है। तो फिर से मैंने कंक्लूड कर दिया है सारी बातें। इन बात पर बहुत विशेषली मेरा ध्यान देना है, आपको ध्यान देना है इन बातों को। अगर इन बातों पर ध्यान देते हो तो बहुत अच्छे से आप खुश रहोगे एग्जाम में, लेकिन नहीं तो भाई खुश नहीं रहोगे। सच बता रहा हूँ, एक कड़वा सच है। इन बातों पर आपने ध्यान दिया है, क्योंकि एग्जाम में क्या होगा, कोई आपको पूछने वाला नहीं होगा, ना कोई बताने वाला होगा इस बात में, वहां पर कोई मतलब नहीं होता किसी को, ठीक है ना। आपको पेपर देखना है, सिलेबस से बाहर आएगा तो आपका आया, नौकरी आपकी है, सपने आपके हैं, उनके हैं जो ड्यूटी पर लगे होंगे आपके सेंटर में, उनके थोड़ी हैं सपने। वो तो दो चार घंटे आपको देखेंगे कि हाँ भाई हो गया, और उसके बाद वो भी निकले, तुम भी निकले, उनका और कोई मतलब नहीं होता है। सपना आपका है, करना आपका, आपके घर के सपने, आपके घर वालों का जो है सपना है, यही बनना है ना आपको, इसके लिए आपको खुद से करना पड़ेगा। तो चलिए मिलते हैं हम सैंपल नंबर टू में, जो कि तीन बजे हो गया शाम को। चलिए मिलते हैं, thank you very much, thanks to all.